अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से Chinese style chicken vegetable rice की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बेहद आसान है, बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होते हैं। सर्दियाँ आ गई हैं तो सर्दियों के मौसम में सारी वेजिटेबल्स मौजूद होती हैं, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है ये रेसिपी। आप इसको बना के लंच टाइम पे या फिर डिनर में भी सर्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इधर मैंने एक खुले बर्तन में पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। तो पानी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम इसके अंदर नमक ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून के बराबर। नमक ऐड करने के बाद इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगी राइस, जो कि मैंने सोक करके रखे थे। 350 ग्राम्स के बराबर राइस हैं, ये हम पानी के अंदर ऐड कर देंगे। इसके बाद इसको मैं बॉईल करूंगी अच्छी तरीके से, फुल कुक करना है इन राइस को, तो बस इसको हम बॉईल कर लेंगे। तो देखिए इधर राइस जो है अच्छे से बॉईल हो गए हैं और इसको आपने फुल कुक करना है। अब इसको मैं ड्रेन करके रख दूंगी साइड पे। अब आ जाते हैं इसके दूसरे स्टेप की तरफ। तो उसके लिए मैंने एक बड़े साइज़ की कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर ऐड कर देंगे ऑयल फाइव टेबलस्पून के बराबर और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट, तकरीबन one and half tablespoon. आप लोग चाहें तो फ्रेशली इसको चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं, उसका भी बहुत अच्छी खुशबू आती है इसके अंदर। इसको फ्राई कर लेंगे अच्छी तरीके से। आपने इसको फ्राई करना है, अच्छी सी खुशबू आने लगे, तकरीबन एक मिनट तक इसको फ्राई कर लेगा लहसुन अदरक को। फिर हम इसके अंदर ऐड कर देंगे चिकन। तो यहाँ पे मैंने बोनलेस चिकन लिया है थ्री हंड्रेड ग्राम्स के बराबर, उसको मैंने इस तरह क्यूब्स में कट कर लिया था। ये ऐड कर देंगे और इसको भी हमें फ्राई करना है अच्छी तरीके से। आपने इसको फ्राई करना है तकरीबन दो मिनट तक। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं और चिकन भी हमारा गल गया है। जब ये गल जाएगा फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च वन टीस्पून के बराबर, काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे one teaspoon, white pepper powder add करेंगे इसमें one teaspoon, chicken powder add करेंगे इसमें वन टीस्पून। इसके बाद मैं इसमें नमक ऐड करूंगी वन टीस्पून के बराबर। चिकन पाउडर अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप लोग चिकन क्यूब भी ऐड कर सकते हैं, तो फिर नमक इसमें थोड़ा कम ऐड कीजिएगा, तो एक चिकन क्यूब आप ऐड कर सकते हैं। मसाला ऐड करने के बाद इसको मैंने हल्का सा भून लिया है। उसके बाद हम इसके अंदर वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने गाजर ले ली आधा कप के बराबर, ये ऐड कर देंगे इसके अंदर। इसके बाद मैं ऐड करूँगी ग्रीन अनियन का जो वाइट पार्ट होता है वो ऐड कर देंगे आधा कप के बराबर। शिमला मिर्च ऐड करेंगे इसके अंदर तकरीबन एक कप। वेजिटेबल्स आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो।
बंद गोभी ऐड कर देंगे इसके अंदर तकरीबन डेढ़ कप के बराबर। और ये ऐड करने के बाद इसके अंदर मैं ऐड करूँगी मटर। तो मटर को मैंने बॉईल कर लिया था। बॉईल करने के बाद आप इसको मेजर कर लीजिएगा। तो इधर मैं एक कप के बराबर ऐड कर रही हूँ मटर। और इसके बाद इसको हमने फ्राई कर लेना है अच्छी तरीके से। हाई फ्लेम पे आपने इसको पकाना है वेजिटेबल्स को तकरीबन दो मिनट के लिए। वेजिटेबल्स को हमें सॉफ्ट नहीं करना है, हमें थोड़ा सा क्रंची ही रखेंगे वेजिटेबल्स को, क्योंकि वो क्रंची ही अच्छी लगती हैं इन राइस के साथ, सॉफ्ट अच्छी नहीं लगती हैं। तो बस आप लोग देख लीजिएगा और इसको हाई फ्लेम पे आपने हल्का सा फ्राई कर लेना है। तो देखिए जब ये अच्छे तरीके से फ्राई हो जाएंगी फिर हम इसके अंदर राइस ऐड कर देंगे जो हमने बॉईल करके रखे थे। तो सारे राइस मैं इसके ऊपर ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं ऐड करूँगी इसके अंदर black pepper powder half teaspoon के बराबर। सॉल्ट ऐड करेंगे इसके अंदर हाफ़ टी स्पून। फिर मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी सोया सॉस तकरीबन थ्री टेबल स्पून के बराबर। ये ऐड करने के बाद इसको हमने मिक्स करना है अच्छी तरीके से। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा इसको। हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा, चावल टूटे नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। जब ये मिक्स हो जाएंगे फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे ग्रीन अनियन का ग्रीन पार्ट ऐड किया है वो एक कप के बराबर, और इसको भी मैं हल्का सा मिक्स कर लूँगी। और इसके बाद इसको मैं कवर करके रख दूँगी दम पे तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए, लो मीडियम फ्लेम पे। देखिए पाँच से सात मिनट हो गए हैं, अब इसको हम चेक कर लेंगे। तो ये रेडी हो गए हैं। इसको आप लोग डायरेक्टली सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। डायरेक्टली मतलब इसके साथ आपको और कुछ सर्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इसको वैसे भी सादे भी खा सकते हैं क्योंकि इतने टेस्टफुल होते हैं ये राइस और बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। बनाने में बेहद आसान है, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इसको आप डिनर्स पे सर्व कर सकते हैं और लंच में भी सर्व कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।